नमस्कार हमारे चैनल Optimum Health & Lastal पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो काजू के बारे में तो हम सब जानते हैं कि ये एक सूखा मेवा है काजू में कई ऐसे गुन होते हैं जो कि हमारे शिरीर के लिए काफी अच्छे होते हैं पुराने समय से काजू को शिरीर में ताकत लाने के लिए खाया जाता है काजू में भरपूर मातरा में वाइटमेन E पाया जाता है जो कि एक एक एंटी आक्सिडंट का काम करता है इसके हलावा काजू में भरपूर मातरा में पोटेशियम, आइरन, कॉपर, मेगनीजियम, सेलेनियम, मेगनीज जैसे मिनरल पाये जाते हैं जो कि हमारे शरीर की फंक्शनिंग को इंप्रूव करने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं तो आईए पहले जानते हैं कि रोजाना काजू खाने के हमारे शरीर पर क्या प्रभाव होते हैं और इस वीडियो के एंड तक देखीएगा क्योंकि एंड में आपको बताऊंगा कि आपको किस समय काजू का सेवन करना है ताकि इसका आपको सबसे ज़्यादा मिल सके काजू में कॉपर भरपूर मातरा में पाया जाता है ये हमारे शरीर में एंजाइम एक्टिविटी, हॉर्मन प्रोड़क्शन, ब्रेन सेल्स, आधी को बैलन्स करने में मदद करता है और साथ में कॉपर हमारे शरीर में रेड बलड सेल्स की संख्या में भी बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है तो इसका सीधा आफर ये होता है कि किसी भी व्यक्ति को जिसको की एनीमिया है, को अपनी प्रावलम में राहत मिलती है काजू में वाइटमिन E और सेलेनियम जैसे एंटि आक्सिदेंस पाए जाते हैं, जो कैंसर से हमें बचाते हैं इसके अलावा काजू में जिंक होता है, जो इन्फेक्शन से लड़ने में भी बहुत ज़्यादा कारगर है अगर किसी व्यक्ति की यादडाश कम है, तो काजू उसके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं काजू में वाइटमिन B की बहुत ज़्यादा मातरा पाई जाती है, खाली पेट काजू खाकर शहाद पीने से ब्रेन मेमरी बढ़ती है काजू के सेवन से यादडाश में सुधार होता है, से खाने से यूरिक एसिट बनना कम हो जाता है और साथ में BPB कंट्रोल में रहता है अगर किसी व्यक्ति के शरीर में कमजोरी है, तो उसको रोजाना काजू का सेवन करना चाहिए काजू हमारे शरीर में भूक को बढ़ाने में काफी मदद करता है और इसका रोजाना सेवन करने से शरीर मजबूत वर सेहत अच्छी बनती है काजू में भरपूर मातरे में मोनो सैचुरेट फैट पाए जाते हैं काजू आपके हरीदय के रख्त का संचाय सही बनाए रखते हैं और साथ में कलोस्ट्रोल को भी कंट्रोल करते हैं जाना काजू खाने से एक व्यक्ति का ब्लड प्रेशर लेवल भी कंट्रोल में रहता है काजू में पोटेशियम और मेंगनीशियम बहुत मातर में पाया जाता है जो कि हमारे श्रीर में रक्त की मातरों को सही रखता है जिसकी वेज़ से हाई ब्लड प्रेशर जैसी समस्या में भी बहुत जादा आराम मिलता है अगर किसी व्यक्ती के मूँ पर सफेद दाग है और अगर वो व्यक्ती अपने चहरे पर काजू का तेल लगाए इससे भी उसकी समस्या में उसे बहुत रहत मिलती है तो दोस्तों इतने सारे फायदे हैं काजू रोज खाने के पर जैसे कि हम जानते हैं कि हर चीज के फायदा और नुकसान होते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आपको काजू खाने हैं ज़्यादा अमाउंट में नहीं खाने हैं ज़्यादा काजू खाने से एक व्यक्ति को वजन बढ़ने, माईग्रेन, ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ने, गॉल ब्लैडर में पत्री होना या फिर एलर्जी जैसी समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। तो आईये आप जानते हैं कि कैसे आपको काजू का रोजाना सेवन करना है। तो काजू खाने से आपको सबसे ज़्यादा फायदा मिले, इसके लिए आपको रोजाना सुबह पढ़कर सबसे पहले एक गिलास गरम पानी पीना है और उसके आदा घंटे के बाद आपको दो से तीन काजू को अच्छे से चबा कर खाना है जो भी व्यक्ति रोजाना ऐसे करेगा उसके शरीर को सारे काजू के लाबकारी फायदे मिलेंगे बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि दिन में तीन से अधिक काजू तो कभी भी ना खाएं मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो स ज़रूर शेर करें ताकि उन तक भी वैलिबल इंफोर्मेशन पहुंच चके और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि आप तक और भी ज़्यादे इंट्रेक्टिव और इंफोर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आती रहें तो अपनी सेहत का ध्यान रखिए हम फि टेक केर गुडबाइ